पलकें झुकें और नमन हो जाए, मस्तक झुके और बंधन हो जाए, ऐसी नज़र कहाँ से लाऊं कन्हैया कि आपको याद करूं और आपके दर्शन हो जाएं। जय हिंद, आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ राजेंद्र रैना। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पावन पर्व पर आज पूरे जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो पूरे भारतवर्ष में भी इस समय कृष्ण जन्माष्टमी की जो रंग में पूरा देश इस समय डूबा हुआ है। और अगर हम विशेषकर सुंदरबनी की अगर बात करें तो सुंदरबनी यहाँ पर जिसे शिक्षा के क्षेत्र में मिनी केरला के नाम से जाना जाता है और इस धरती ने बड़े बड़े महान संत इस सुंदरबनी की धरती ने दिए हैं। वहीं अगर हम अध्यात्म के क्षेत्र की बात करें तो सुंदरबनी के इस समय हम सुंदरबनी से लगभग ढाई किलोमीटर की दूरी पर गुरु गद्दी श्री श्री एक हज़ार सतगुरु बाबा काशी गिरी जी महाराज चैरिटेबल ट्रस्ट गुरु गद्दी भजवाल बनपुरी के प्रांगण में हम इस समय खड़े हैं और ये इतना विशाल और इतना भव्य मंदिर यहाँ पर गुरुजी महाराज द्वारा इसकी स्थापना की गई है। इसकी महारत पूरे जम्मू कश्मीर सहित जम्मू कश्मीर के साथ जितने भी लगते जो उत्तर भारत की अगर बात करें तो उत्तर भारत के लगभग सभी जो राज्य हैं उन राज्यों के लोग इस भव्य मंदिर के दर्शन करने के लिए यहाँ पर हर वर्ष आते हैं। और इस मंदिर के प्रांगण में गुरुजी महाराज जो इस गद्दी के वर्तमान गुरु गोसाई बृजभूषण जी महाराज जो इस गद्दी के उत्तराधिकारी हैं और इस समय जब गद्दी के वर्तमान गुरुजी महाराज हैं उनकी कर कमलों से और उनके पावन सानिध्य में यहाँ पर पूरे वर्ष भर में भव्य कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित होते हैं। और विशेषकर जब श्रावण मास आता है बाबा बुढ़ा अमरनाथ जी की यात्रा जो पूरे प्रदेश भर से बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के बैनर तले ये यात्रा जम्मू कश्मीर के बूढ़ा अमरनाथ जी के दर्शनों के लिए आती है। ये यात्रा सीधे यहाँ पर एक दिन के पड़ाव के लिए यहाँ पर आती है और जितने भी जो श्रद्धालु पूरे देश के अन्य राज्यों से आते हैं वे सभी इस मंदिर की जो गाथा, इस मंदिर के मनोरम दृश्य और प्रकृति की गोद में ये बसा हुआ ये जो गुरुगद्दी बनपुरी का जो मंदिर है इसकी महिमा का गुणगान करते हुए यहाँ नजर आते हैं। इस समय हम गुरुगद्दी के प्रांगण में खड़े हैं और गुरुजी महाराज के पावन सानिध्य में इस वक्त हम लाइव विजुअल तमाम जम्मू कश्मीर के दर्शकों को जो हमारी बाहू एक्सप्रेस के जो दर्शक हैं तमाम दर्शकों को दिखाने का हम प्रयास कर रहे हैं। और गुरुजी महाराज के इस समय पावन सानिध्य में सूक्ष्म रूप से यहाँ पर श्री कृष्ण जन्माष्टमी का कार्यक्रम चल रहा है और गुरुजी महाराज से आज के पावन पर्व पर जम्मू कश्मीर की जनता के लिए संदेश और आज का यो कार्यक्रम यहाँ पर सूक्ष्म रूप से गुरुजी महाराज के आदेश के बाद यहाँ पर आयोजित किया जा रहा है, उस सब पर चर्चा करेंगे। गुरुजी महाराज आपके चरणों में कोटि कोटि बंदन, आपको प्रणाम करते हैं। और आज का जो कृष्ण जन्माष्टमी का विशेष पर्व है उस पर्व को आपने सूक्ष्म रूप से आयोजित करने का जो निर्णय लिया है उसका आप थोड़ा सा विस्तार में आप हमारे दर्शकों को बताएं।
ये भव्य प्रांगण गुरु गद्दी एक हज़ार आठ सतगुरु बाबा कांशी गिरी जी महाराज बनपुरी भजवाल में स्थित है। यहाँ लगभग सत्तर वर्षों से लगातार श्री कृष्ण जन्माष्टमी का महोत्सव मनाया जाता है और यह हमारे प्रांगण से एक भव्य विशाल यात्रा भगवान के चरणों का आशीर्वाद लेकर के निकाली जाती है और दो घंटे के बाद ये यात्रा कालीदे से होती हुई वापस इस प्रांगण में आती है।
लेकिन लगभग दो वर्षों से इस हम शोभा यात्रा को नहीं निभा सके हैं, क्योंकि देश के हालात नाजुक दौर में थे, अब भी हैं, और हमने जो जो आदेश गवर्नमेंट ने हमें दिए हुए हैं उसी के अनुकूल आज हमने इस शोभा यात्रा को निकालने का जो कार्य है वो स्थगित कर दिया है। और सूक्ष्म रूप में अपने ही प्रांगण में भगवान कृष्ण की झांकी को लगाया हुआ है, जिसका विस्तार अभी राजेंद्र जी ने आपको दिया है। और हमने सब लोगों से प्रार्थना की गई करी है कि आप यहाँ इस प्रांगण में आएँ, भगवान की इस भव्य मूर्ति का, भगवान के बाल स्वरूप का दर्शन करें और आकर के यहीं अपना आशीर्वाद भगवान से ग्रहण करें और आज के इस महोत्सव का आनंद प्राप्त करें। मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि हे भगवान, देश के जो हालात हैं, जो कोरोना काल का संकट देश और विदेश दोनों में आया हुआ है, उस संकट से हम जल्दी पार उतरें और हमारे देश में और विदेश दोनों में सुख शांति का जीवन हो, ताकि हम भविष्य में इस कार्य को अच्छे तरीके से मना सकें। और आज का ये कार्य बनपुरी मंदिर में गुरु गद्दी एक हज़ार आठ सतगुरु बाबा कांशी गिरी जी महाराज की कृपा से इस प्रांगण में ही मनाया जा रहा है। जैसा कि अभी लोगों का आना जाना शुरू है, लोग लगभग रात करीब करीब बारह बजे तक यहाँ पे आएंगे और बारह बजे हम भगवान को अर्घ दे करके भगवान का आशीर्वाद लेंगे और सभी के लिए मंगल कामना भगवान के श्री चरणों में करेंगे कि हे भगवान, जो आ सके उनको भी, जो नहीं आ सके उनको भी अपना आशीर्वाद देना और देश भर में, विश्व भर में सुख शांति का जीवन प्रदान करना। जहाँ जहाँ पर भी आज रे मनोरम दृश्य दिखाई दे रहे हैं, जहाँ जहाँ भगवान की झांकियाँ अपने अपने प्रांगणों में ही दिखाई दे रही हैं, मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा कि वहाँ के भी जो सभी भगवान के चरणों के श्रोतागण हैं, भगवान के जो चरणों के प्यारे हैं, उन सभी को भगवान अपने चरणों का आशीर्वाद प्रदान करते हुए सबकी कामनाओं को पूर्ण करें। और ये त्यौहार जहाँ जहाँ जिस जिस रूप से मनाया जा रहा है उसका आशीर्वाद भगवान सबको प्राप्त करें। तो मैं इस चैनल के माध्यम से भी आप सभी देशवासियों को आज के पर्व की शुभकामनाएं देता हूं कि आप सभी सुखदमय जीवन व्यतीत करें और अपने बच्चों को भी सनातन धर्म की मर्यादा के साथ जोड़े रखें। इन्हीं शब्दों के साथ भगवान के
गुरुजी महाराज, गुरुजी महाराज, आ, एक एक प्रश्न है आपसे कि गुरुजी महाराज, आपने ये इतना सुंदर विशाल और भव्य मंदिर का यहाँ पर निर्माण किया है और हम अगर बात करें भारत पाकिस्तान के विभाजन की अगर बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जितने भी परिवार वहाँ से विस्थापित होकर वहाँ से उजड़ कर भारत में आ गए थे, उन समस्त परिवारों को एकत्रित करने का जो संकल्प, जो बीड़ा आपने उठाया, जब गुरु गद्दी गद्दी का उत्तराधिकारी आपको यहाँ गद्दी की कमान सौंपी गई तो यहाँ पर मुझे लगता है कि कुछ भी नहीं था। इतना भव्य विशाल और मनोरम दृश्य इस प्राकृतिक गोद में जो बनपुरी का गुरु गद्दी प्रांगण है, इतना भव्य सुंदर और अनुशासन के नाम से पूरे जम्मू कश्मीर में जाना जाता है। इस मंदिर के निर्माण में आपको कठिनाइयाँ तो आई होंगी, और जो भक्त, जो शिष्य इस गद्दी से जुड़े हैं, उन सब के लिए इस मंदिर की और महिमा का गाथा हो, उनके लिए क्या संदेश रहेगा आपकी तरफ से?
हाँ, तो मैं अपने साथ इस प्रांगण के साथ जुड़े हुए तथा सनातन धर्म की मर्यादा का पालन करने वाले जितने भी महानुभाव हैं, मैं उन सभी से प्रार्थना करूंगा कि जिस प्रकार हमारे इष्ट देव भगवान शिव जी महाराज ने हमारे पूर्वजों को, हमारे बड़ों को, हमारे पितृगणों को आशीर्वाद दिया, ये आशीर्वाद जन जन तक जाए और जहाँ जहाँ भी सभी गुरुजनों के जो शिष्य लोग बैठे हुए हैं, वो भी अपने गुरुगद्दियों के नाम को ऊंचा करें, सनातन धर्म के ध्वज को ऊंचा करें और अपने अपने गुरुजनों की प्रेरणा के साथ भगवान के चरणों का आशीर्वाद लेकर के अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। ये स्थान भी किसी समय में एक बहुत बड़ा जंगल था, लेकिन ज्यों ही हमारे पिताजी ने इस जंगल की शोभा को बढ़ाने का जब बीड़ा अपने सर पर उठा लिया, तो भगवान ने अपार कृपा करी। सेवकों ने बहुत बड़ा सहयोग दिया, बहुत बड़ा आशीर्वाद दिया। उन्होंने सब ने अपनी अपनी नेक कमाई इस स्थान पर लगाई, जिसका दृश्य आपके सामने है। तो मैं सभी देशवासियों से प्रार्थना करता हूँ कि जहाँ जहाँ पर भी भगवान के भव्य स्थान हैं, चाहे वो गुरुगद्दी के रूप में है, चाहे शिवालय के रूप में है, चाहे देवालय के रूप में है, उन सभी के लिए सभी को सहयोग करना चाहिए और सभी को वहाँ के दर्शनार्थ हेतु ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि देवस्थान ही हमारे जीवन के लिए मंगलकारी स्थान है, जो कि हमारे भविष्य में हमें, हमारे परिवारों को, हमारे समाज को उन्नति प्रदान करा सकते हैं। तो आज के दिन इसी संदेश से कि सभी लोग भगवान के दरबार में जा कर के भगवान का दर्शन करें और आज के दिन का आशीर्वाद, क्योंकि भगवान के मंदिर में जाने से ही इंसानों में, लोगों में कुरीतियों का नाश होता है और अच्छाइयों का वास होता है। इसलिए सभी को भगवान के मंदिर में जाकर भगवान से आज के दिन आशीर्वाद लेना चाहिए और भगवान की कृपा का पात्र बनना चाहिए। धन्यवाद, आशीर्वाद।
गुरु जी महाराज, कोरोना महाकाल से हमारे जम्मू कश्मीर की जनता सुरक्षित भी रहे और इस महाकाल से बची भी रहे, और आज का जो पावन पर्व है श्री कृष्ण जन्माष्टमी का महोत्सव भी लोग मनाएं, किस प्रकार से मनाएं ताकि वो सब सुरक्षित रहें, क्या संदेश रहेगा?
हाँ, मैं तो सबसे यही प्रार्थना करूँगा कि जो भी गवर्नमेंट ने आदेश और निर्देश दिए हैं, एसओपीज़ दी हैं, हम सब उसका पालन करें, उचित दूरी बनाए रखें, मास्क को पहनें, एक दूसरे में के घर में अगर कोई ज़रूरी हो तो जाएं। खास करके जो हमारे सामाजिक जो कार्यक्रम हैं, चाहे उसमें विवाह खुशी का कोई अवसर है, चाहे कोई ऐसी घटना घट गई है, तो वहाँ पर भी सूक्ष्म रूप से जाएं और वहाँ जा कर के अपने आप को भी बचाएं और देशवासियों को भी बचाएं। मैं सभी से यही अनुरोध करूँगा कि जो भी आदेश हमें गवर्नमेंट की ओर से मिले हुए हैं, उसका हम सब पालन करें, ताकि देश में आया हुआ जो संकट है, उससे हम मुक्त हों। भगवान की बड़ी अपार कृपा है कि पहले भी ये संकट आया था, अब भी गवर्नमेंट की एडवाइजरी के अनुकूल ये संकट धीरे धीरे पनप रहा है, लेकिन इसका एक ही समाधान है कि हम सब जो हमें एसओपीज़ मिली हुई हैं, आदेश मिले हुए हैं, निर्देश मिले हुए हैं, संदेश मिले हुए हैं, उसका हम सब पालन करें और एक दूसरे से उचित दूरी बना करके अपने अपने कार्यों को भी करें और इस समय के साथ भी अपना समय जो है वो गुजारें। धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद, बहुत बहुत प्रणाम गुरुजी महाराज। तो ये थे इस गुरु गद्दी के जो वर्तमान गद्दी आसीन गुरु गोसाई ब्रजभूषण जी महाराज, जो समस्त प्रदेशवासियों को आज के पावन पर्व पर बधाई संदेश दे रहे हैं। तो किस प्रकार से हमने इस कार्यक्रम को आयोजित करना है ताकि हम भी सुरक्षित रहें, हमारा परिवार और हमारा समाज भी सुरक्षित रहे और आज का जो पावन पर्व है उस पर्व की महिमा को भी हम बढ़ चढ़कर मनाएं। मैं आपको समीप से इस समय वो विजुअल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं इस समय श्री श्री 1008 सतगुरु बाबा काशी गिरी जी महाराज गुरु गद्दी बजवाल बनपुरी के ये पावन पावन प्रांगण में हम इस समय खड़े हैं और आप सामने तस्वीरों में साफ देख रहे हैं कि गुरु गद्दी बनपुरी का ये पावन दृश्य और पावन पवित्र मंदिर, इस मंदिर की जो शोभा है पूरे जम्मू कश्मीर प्रदेश में नहीं, भारत भर में इस जो विशाल गुरु गद्दी की जो महिमा का बखान आप टीवी चैनलों के माध्यम से और अखबार के माध्यम से भी आप सुनते रहते हैं। इस समय आप लाइव तस्वीरों में देख रहे हैं कितना भव्य विशाल और प्रकृति की गोद में बसा हुआ बनपुरी मंदिर, विशाल मनोरम दृश्य। यहाँ पर समस्त जो देव देवगण है, समस्त अगर शिव परिवार की बात करें, गायत्री माता और साक्षात पंचमुखी हनुमान जी, यहाँ पर रुद्र ग्यारह रुद्र जो शिव रूप एकादश रुद्र का यहाँ पर स्थापन किया गया है। श्री लक्ष्मी नारायण की यहाँ पर मूर्ति स्थापित है और लगभग यहाँ पर इतना पावन इस मंदिर का जो दृश्य है, इसको देखते ही हर जो श्रद्धालु इस मंदिर के प्रांगण में एक बार प्रवेश करता है, उसके मन को यहाँ की जो शोभा है मानो बहा लेती हो। हम तमाम जो इस चैनल के माध्यम से जो दर्शक इस समय इस मंदिर की शोभा को देख रहे हैं, हम उनसे यही एक बार प्रार्थना करेंगे कि अगर आपके पास समय हो तो एक बार सुंदरबनी से लगभग ढाई किलोमीटर की दूरी पर बजवाल स्थित बनपुरी में, गुरुगद्दी बजवाल बनपुरी में एक बार जरूर आएँ और यहाँ के पावन पवित्र प्रांगण के दर्शन कर अपने जीवन को सफल बनाएं, अपने आप को सौभाग्यशाली बनाएं। आप यूं ही देखते रहें Bahu express. Video journalist Sachin Rana के साथ सुंदरबनी से मैं राजेंद्र रैना।